अब्बा जैसा होगा बेटों का अंजाम, अतीक के परिवार का आया काल, कोर्ट से लगाई सुरक्षा की गुहार, अगला नंबर किसका? नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। वो कहते हैं ना, जैसा बोया है वैसा ही काटना है। एक समय में जो माफिया Atiq Ahmed अपने दबदबे के चलते लोगों के घर उजाड़ रहा था, आज उसके मिट्टी में मिलने के बाद उसका पूरा घर उजड़ गया है। एक बेटा एनकाउंटर में मारा गया, बीवी फरार चल रही है। जितने गुर्गे और करीबी थे वो जान बचाए फिर रहे हैं। वहीं Atiq Ahmed के दो बेटे जो जेल में बंद हैं, उनको भी जेल में नींद नहीं आ रही है। उनकी रातों की नींद और दिन का चैन उड़ गया है। अब बेटे को अब्बा जैसा अंजाम होने का डर सता रहा है। तो आज बात होगी अतीक के बेटों के डर की, बात होगी डर के बाद हुई हालत की। तो चलिए शुरू करते हैं। पूर्वांचल के कुख्यात माफिया Atiq Ahmed के साम्राज्य को नस्तेनाबूद करने के बाद यूपी सरकार उसे जड़ से खत्म करने की ओर अग्रसर है। जहां प्रयागराज में हुए उमेश पाल शूटआउट को एक साल से अधिक समय हो गया है। इस पूरे कांड ने माफिया डॉन Atiq Ahmed के पूरे काले साम्राज्य को मिट्टी में मिलाने का काम किया है। इस कांड के बाद Atiq Ahmed का पूरा परिवार बर्बाद हो गया। ये हत्याकांड अतीक के लिए काल बनकर आया और इसके चलते ही अतीक का बेटा असद एनकाउंटर में ढेर हो गया, मार गिराया गया। वहीं जो माफिया Atiq Ahmed ना किसी कानून से डरता था और ना किसी प्रशासन की बात मानता था, वो अपने अंतिम दिनों में कानून और प्रशासन के आगे जान की भीख मांगता दिखा। कोर्ट से सुरक्षा की गुहार लगा रहा था, लेकिन कड़ी सुरक्षा पुलिस के पहरे दर्जनों कैमरों के सामने ही उसको और उसके भाई को गोलियों से छलनी कर दिया। वहीं डर अब Atiq Ahmed के जिंदा बचे बेटों को सताने लगा है। जहां ये कहना गलत नहीं होगा कि जेल में बंद माफिया Atiq Ahmed के दो बेटों Omar और Ali Ahmed को भी उनके अब्बा जैसा अंजाम होने का डर सता रहा है। उन्होंने आशंका जताई है कि उन पर भी ठीक वैसे ही हमला हो सकता है जैसे उनके अब्बा Atiq Ahmed और चाचा अशरफ पर हुआ था, जिसके चलते इन दोनों ने अदालत से गुहार लगाई है कि उनको पेशी के दौरान कड़ी सुरक्षा मुहैया कराई जाए। उधर अतीक के दो अन्य नाबालिग बेटों की भी उमेश पाल की हत्या केस में भूमिका की जांच कराई जा रही है। इन सभी पर उमेश पाल हत्याकांड के अलावा भी कई अन्य मुकदमे विचाराधीन हैं। वहीं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Omar अहमद लखनऊ और अली फिलहाल प्रयागराज की नैनी जेल में बंद है। उमेश पाल हत्याकांड में पुलिस की जांच में अहम तथ्य सामने आने के बाद पुलिस ने Atiq Ahmed के बेटों को आरोपी बनाया है। पुलिस की जांच में अली और Omar दोनों के खिलाफ मामले से जुड़े सबूत मिले।
इससे साबित हो गया कि दोनों ने जेल में बैठकर इस हत्याकांड की साजिश रची थी। जेल में ही शूटरों से मुलाकात भी की गई थी। ऐसे में अब इन दोनों को आरोपी बनाया गया है। सबूत मिलने में देरी होने की वजह से अब तक मामले की सुनवाई अटकी हुई थी। पुलिस का कहना है कि उमेश पाल हत्याकांड में अतीक के बेटों ने साजिश में बड़ी भूमिका निभाई थी, अहम रोल था। अतीक के सबसे छोटे बे, दोनों बेटों पर आरोप है कि उन्होंने आईफोन की आईडी बनाई, शूटरों को आईफोन मुहैया कराने के दौरान कोड बनाकर दिया था। लखनऊ जेल में बंद उमर अपने भाई असद की मदद से बिल्डरों की कॉल करके रंगदारी वसूल रहा था। वहीं नैनी जेल में बंद अली से उमेश पाल के शूटर संपर्क में थे, जिसके चलते अब उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में 24 फरवरी 2023 को हुए वकील उमेश पाल हत्याकांड मामले में बड़ा एक्शन हुआ है। जेल में बंद माफिया Atiq Ahmed के दोनों बेटों को कोर्ट में पेश किए जाने की तैयारी चल रही है, जिसके लिए जेल में बंद उमर और नैनी जेल में बंद Ali Ahmed का वारंट भी पुलिस ने दाखिल कर दिया है। वारंट भी की बात करें तो ये वो होता है जिससे केस में अपराधी जेल में बंद हो, उससे अलग मामले का वारंट, ताकि जमानत मिलने पर भी आरोपी को जेल से छोड़ा ना जाए। जहां दोनों की एससी एसटी कोर्ट में पेशी होनी है। पेशी के बाद पुलिस उमेश पाल हत्याकांड में चार्जशीट दाखिल करेगी। माना जा रहा है कि उमेश पाल हत्याकांड की इस चार्जशीट में अली और उमर अहमद को भी साजिश रचने वाले के तौर पर आरोपी किया जा सकता है। इसी पेशी से पहले अली और उमर अहमद ने अदालत में प्रार्थना पत्र देकर अपनी सुरक्षा की गुहार लगाई है। उन्होंने आशंका जताई है कि उन पर भी ठीक वैसे ही हमला हो सकता है जैसा उनके अब्बा अतीक और चाचा अशरफ पर हुआ था। फिलहाल अब दोनों को सनसनीखेज हत्याकांड में अभियुक्त बनाए जाने से कानूनी शिकंजा कस गया है। वहीं आपको बता दें कि उमेश पाल हत्याकांड में पुलिस का Atiq Ahmed के परिवार पर लगातार शिकंजा कस रहा है। अतीक के दो अन्य नाबालिग बेटे अपनी बुआ के घर में रहते हैं। दोनों हटवा इलाके में रह रहे हैं और उनकी सुरक्षा के लिए पुलिसकर्मी भी तैनात किए गए हैं। इनकी भूमिका की भी जांच चल रही है। जहां उमेश पाल हत्याकांड में इन दोनों की भी मिली भगत है या नहीं, पुलिस इसकी जांच में जुटी है। दोषी पाए जाने पर इन दोनों की भी नाम आरोप पत्र में शामिल किए जा सकते हैं। अतीक का पांचवा बेटा असद पुलिस मुठभेड़ में मारा जा चुका है। वहीं पिछले एक साल से Atiq Ahmed की बीवी शाइस्ता परवीन और अशरफ की बेगम जैनब फातिमा फरार चल रही हैं। पुलिस को इन दोनों की उमेश पाल हत्याकांड में तलाश है। वहीं अशरफ के साले सद्दाम का पुलिस ने रिमांड बनवाया है। उसके खिलाफ वक्फ की जमीन हड़पने के मामले में सात अन्य के साथ कई केस दर्ज किए गए हैं। जेल में बंद सद्दाम के खिलाफ पिछले दिनों बी वारंट तालीम कराया गया था। माफिया अतीक और अशरफ के गुर्गों ने पूरा मुफ्ती इलाके में सुन्नी वक्फ बोर्ड की 50 करोड़ की जमीन हड़प ली थी। इस केस में सात लोग आरोपी बनाए गए हैं, लेकिन किसी को पकड़ने में सफलता नहीं मिली है। अशरफ का एक साला सद्दाम पहले से जेल में बंद है। पूरा मुफ्ती पुलिस ने जेल में उसकी उस बी वारंट तालीम किया है।
अब उसके खिलाफ चार्जशीट दाखिल होगी। पिछले दिनों सद्दाम के साथ साथ अन्य के खिलाफ गैंगस्टर का केस भी दर्ज किया गया था। तो वहीं अतीक गैंग के करीबी या तो पकड़े जा चुके हैं या पुलिस की पकड़ से फरार हैं। वहीं Atiq Ahmed के तमाम रिश्तेदारों को मिलाकर अब तक उमेश पाल हत्याकांड में कुल 26 लोगों को आरोपी किया जा चुका है। इन 26 साजिशकर्ताओं में 12 फिलहाल जेल में बंद है। जेल काट रहे आरोपियों के नाम अखलाक अहमद, सौलत हनीफ खान, विजय मिश्र, राकेश, केश अहमद, सदाकत खान, उमर अहमद, Ali Ahmed, इकबाल अहमद, नियाज अहमद, शाहरुख और मोहम्मद अरशद है। इसके अलावा इसी केस में सात आरोपी फरार चल रहे हैं। इनके नाम गुड्डू मुस्लिम, शाइस्ता परवीन, साबिर, जैनब फातिमा, खालिद जफर, आयशा नूरी और अरमान है। इन सभी के अलावा उमेश पाल हत्याकांड में शामिल सात अन्य आरोपी मुठभेड़ और अन्य हमलों में मारे जा चुके हैं। इनके नाम असद अहमद, Atiq Ahmed, अशरफ, उस्मान उर्फ विजय चौधरी, नफीस बिरयानी, गुलाम और अरबाज है। वहीं आपको बता दें कि राजू पाल हत्याकांड के मुख्य गवाह उमेश पाल की दिन दहाड़े गोली मारकर हत्या कर दी थी। उमेश पाल की सुरक्षा में लगे यूपी पुलिस के दो गनरों की भी इस दौरान हत्या कर दी गई थी। इस शूटआउट को अतीक के बेटे असद और अतीक के गुर्गों ने अंजाम दिया था। इस हत्याकांड से पूरे यूपी में हड़कंप मचा था। इस केस के बाद ही माफिया Atiq Ahmed का पूरा परिवार बर्बाद हो गया था और माफिया Atiq Ahmed के मिट्टी में मिल जाने के बाद भी धीरे धीरे माफिया का काला साम्राज्य मिट्टी में मिलता जा रहा है। जहां माफिया Atiq Ahmed की हत्या हो चुकी है, लेकिन उसकी अवैध संपत्तियों और गिरोह की काली कमाई पर सरकार और कानून का शिकंजा लगातार कस रहा है। अतीक और उसके भाई की हत्या से पहले ईडी ने उसके करीबियों के पंद्रह ठिकानों पर छापे मारे थे। इसमें से सौ से ज्यादा अवैध और बेनामी संपत्तियों के दस्तावेज मिले थे। इस दौरान ये खुलासा भी हुआ था कि उसने लखनऊ और प्रयागराज में पौश इलाकों में कई संपत्तियां खरीदी थी। ये संपत्तियां अतीक और उसके परिजनों के नाम पर रजिस्टर्ड हुई थी। ईडी को अतीक के नाम रजिस्टर्ड लखनऊ में सैंतालीस लाख रुपए की कीमत के उनसठ सौ स्क्वायर मीटर में बने मकान के सबूत भी मिले थे। फिर ये शिकंजा कसता ही गया। पुलिस और प्रशासन ने उसकी अधिकतर अवैध संपत्ति या तो जब्त कर ली है या फिर उन पर बुलडोजर चलवा दिया है। उसकी 417 करोड़ की संपत्ति सरकारी कब्जे में है, जबकि सात सौ बावन करोड़ की संपत्ति पर बुलडोजर चल चुका है। सबसे बड़ी बात, उसका पूरा कुनबा बिखर चुका है। पिछले साल प्रयागराज में स्थित उसके द्वारा कब्जाई गई 16 अवैध संपत्तियों को कुर्क कर लिया गया था। प्रयागराज पुलिस कमिश्नरेट ने एयरपोर्ट थाना क्षेत्र के कुठुलवा गोसपुर में Atiq Ahmed की करीब 20 बीघा जमीन गैंगस्टर एक्ट के तहत कुर्क कर दी थी। इन संपत्तियों का मूल्य करीब 12 करोड़ का बताया गया। अतीक की ऐसी ही कई संपत्तियों को कुर्क कर दिया गया है और ये कार्रवाई लगातार चलती ही जा रही है। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।